दोस्तों यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें, क्लिक बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे JAIIB, CAIIB और बैंक प्रमोशन के संबंध से। हमें बात करें JAIIB का double PB principles and practice of banking question bank set number three है। या एक छोटा अनाउंसमेंट करना है क्वेश्चन बैंक को स्टार्ट करने से पहले। हमारे पास यहाँ दो प्रकार की कोर्सेज होते हैं कि शॉर्ट टर्म में दूसरा in depth video. Short term course को आप पढ़ के आराम से आप सिक्सटी सिक्सटी परसेंट ला सकते हैं एग्जाम में। ज़्यादा आपको समय भी नहीं देना है, मात्र दस मिनट का समय निकाल के पढ़ते तो आराम से आप fifty five to sixty percent number ला सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं आता। वीडियो लेक्चर की लेंथ जो होती है सोलह घंटे का लेंथ होता है, ठीक है। और इन डेप्थ वीडियो उनको करना चाहिए जो सेवेंटी फाइव परसेंट नंबर एनुअल लाना चाहते हैं। तो हर दिन आप एक घंटा का समय निकाल के पढ़ें। अस्सी घंटे का यहाँ पे वीडियो लेक्चर की लेंथ होती है, ये करते हैं। और ये दोनों के दोनों ही कोर्सेज आपके अकाउंट में दिखेंगे। दोनों जगह वीडियो लेक्चर कोर्सेज है, केस स्टडी का वीडियो, तेरह हज़ार पाँच सौ क्वेश्चन बैंक है, तीस मॉक टेस्ट है और रिवीजन नोट्स है। वैलिडिटी हो जाएगा छः महीने, वैलिडिटी हो जाएगा लाइफ लॉन्ग। प्रिंसिपल्स करेंगे दाम आठ सौ रुपये, यहाँ दाम है बारह सौ रुपये। अकाउंटिंग करेंगे दाम एक हज़ार रुपये, दाम है पंद्रह सौ रुपये। लीगल करेंगे दाम आठ सौ रुपये, दाम है बारह सौ रुपये। कॉमन पे करेंगे दाम है दो हज़ार रुपये, या दाम है तीन हज़ार रुपये। अब आते हैं हम लोग पहले सवाल के ऊपर। तो जो इसमें पहला सवाल है वो आप देखिएगा। तो यहाँ पे बोल रहा है markup pricing comes under which of the pricing method. अब बोलता है कि जो मार्कअप प्राइसिंग होती है, ठीक है, कौन सी प्राइसिंग होती है, या प्राइसिंग का नाम है मार्कअप प्राइसिंग। मार्कअप प्राइसिंग जो है ये किसके अंडर प्राइसिंग मेथड में आता है, कौन सा प्राइसिंग मेथड का नाम है मार्कअप प्राइसिंग, ये पूछ रहा है। A option value based pricing, B option cost based pricing, C option है competition based pricing, D option going rate pricing. जब मार्कअप प्राइसिंग बोलते हैं ये एक तरीके का आपका कॉस्ट बेस्ड प्राइसिंग होता है। क्या होता है? कॉस्ट बेस्ड प्राइसिंग होता है। मार्कअप प्राइसिंग है क्या? ये कॉस्ट प्राइस है बेसिकली, आपको बनाने में कितना खर्चा लगा, ठीक है, वो कॉस्ट हो गया। तो बेसिकली कॉस्ट बेस्ड प्राइसिंग होता है markup pricing. B option. Question number two, a dash is a type of transferable instrument which is traded at local stock exchange of a country but represents a security usually in the form of equity which is issued by a foreign publicly listed company. बोलता है एक तरीके का, ये क्या है, एक तरीके का ये ट्रांसफरेबल फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है। क्या एक तरह का ट्रांसफरेबल फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है जो कि ट्रेड होता है आपका लोकल स्टॉक एक्सचेंज में आपके देश का, और ये रिप्रेजेंट करता है एक तरह का सिक्योरिटी जो कि इक्विटी के फॉर्म में होता है। किस फॉर्म में होता है? इक्विटी के फॉर्म में होता है। और ये ऑलरेडी लिस्टेड होता है आपका फॉरेन पब्लिकली लिस्टेड कंपनी में। मतलब फॉरेन में, मतलब एक बोल सकते हैं किसी विदेश की, विदेश की कंपनी जो फॉरेन स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड कंपनी है, ठीक है, ऐसा समझिए आप। उसका नाम क्या होगा? ए ऑप्शन है आपका American depository receipt, B option depository receipt, C option है global depository receipt, D option है फॉरेन कन्वर्टेबल बॉन्ड्स। तो पहला ऑप्शन में आइए, अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट क्या है? ये यूएस के स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड होता है, जैसे कि यूएस के मार्केट में लिस्टेड, यानी हम यूएस का आप बोल सकते हैं स्टॉक एक्सचेंज है ये, ओके, तो बेसिकली ये यूएस का स्टॉक, अ, एक्सचेंज में ये लिस्टेड है, तो हम इसको बोलेंगे यूएस का स्टॉक एक्सचेंज। डिपॉजिटरी हो गया ये, इसमें कोई कंट्री स्पेसिफिक नहीं है, ये भी है तो स्टॉक एक्सचेंज, बट यहाँ पे क्या है, आप बोल सकते हैं बेसिकली ये फॉरेन हो गया, सबसे अच्छा भाषा में है फॉरेन बोलिए, कोई पार्टिकुलर कंट्री का तो बोल नहीं रहा ये, ठीक है। और यहाँ पे क्या बोल रहा था आपको, यहाँ बोल क्या रहा था आपको, देखिए यहाँ बोल रहा था फॉरेन बात कर रहा, क्या बोल रहा था फॉरेन, कोई भी फॉरेन पब्लिक है, ऐसे नहीं बोला कि अमेरिका है, तो इसलिए अब डिपॉजिटरी रिसिप्ट इसमें सबसे सही ऑप्शन होता है, ठीक है। अगर आप ग्लोबल बोलिएगा, ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट ये कहाँ का होता है, ये होता है यूरोप का स्टॉक एक्सचेंज है, ये, ये कहाँ का है, यूरोप का आपका स्टॉक एक्सचेंज है, ठीक है। और डी तो कन्वर्टेबल बॉन्ड है नहीं, बॉन्ड की बात ही नहीं हो रही, बॉन्ड तो होगा ही नहीं, इसको तो आप ऐसे ही हटा दो, तो सही ऑप्शन हो गया बी, ठीक है। Question number 3, bank A grants an overdraft to ABC limited against book debts, this is secured by. बोलता है कि जो बैंक ए है, क्या है, जो बैंक ए है इसने ग्रांट किया है एक तरह का ओवरड्राफ्ट एबीसी को अगेंस्ट जो भी बुक डेप्ट होता है, इसको सिक्योर्ड किया गया है, किसके द्वारा हम सिक्योर्ड करेंगे इसको, बैंक ए ने ग्रांट किया ओवरड्राफ्ट एबीसी लिमिटेड को अगेंस्ट बुक डेप्ट, बुक डेप्ट के ऊपर, ठीक है। ये इसको किस तरीके से आप सिक्योर्ड करते हैं, जैसे बुक डेप्ट के ऊपर जब भी हम सिक्योर्ड करते हैं तो क्या होगा ये पूछा, उसको मतलब किस तरीके का हम मतलब बोलेंगे यहाँ पे सिक्योरिटी, मतलब किस तरह का वो बैंक गिरवी रख रहा है, ठीक है। तो ये हाइपोथिकेशन में बेसिकली ये आप बोल सकते हैं कि कार के ऊपर होता है, ठीक है। और उसके बाद बोलेंगे प्लेज बेसिकली गुड्स के ऊपर होता है, जो सामान हो गया उसके ऊपर गुड्स हो जाए, चाहे आप गोल्ड बोल लो सबसे बढ़िया, ठीक है। मॉर्टगेज, मॉर्टगेज आप किसको करेंगे, प्रॉपर्टी को करते हैं, जैसे घर हो गया उसको आप करते हैं, ठीक है। असाइनमेंट किसके लिए हो जाएगा, बुक डेप्ट्स के लिए हो जाएगा, ठीक है। ये सब आप याद रखिएगा तो बड़ा काम आएगा ये। सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, असाइनमेंट। क्वेश्चन नंबर 4 में आइए। On the request of its customer B, commercial bank branch transferred account to its branch. A cheque was presented on the first transfer branch which is which it returned to with the reason referred to the drawer. Customer claimed damages from the bank.
यहाँ पे क्या किया था, रिक्वेस्ट भेजा था कस्टमर बी ने कमर्शियल ब्रांच को कि ट्रांसफ़र करे उसका अकाउंट, ठीक है, अपने ब्रांच को। चेक जो है प्रेजेंट किया गया, जो पहला ब्रांच है, पहला ट्रांसफरर ब्रांच था, और उसने रिटर्न कर दिया, रीज़न ये बोल के रेफर टू द ड्रॉअर। अब कस्टमर जो है वो क्लेम कर रहा है डैमेजेस, क्या कर रहा है कस्टमर, क्लेम कर रहा है डैमेजेस, ठीक है, जो कि बैंक से। ए ऑप्शन है bank is liable, bank is liable to the customer for not having returned the cheques with proper reason. Bank बिल्कुल लाइबल होगा कस्टमर के लिए क्योंकि उसने चेक को नहीं लौटाया अभी तक, चेक को क्या किया अभी तक लौटाया ही नहीं इसने, चेक को लौटाया ही नहीं है प्रॉपर रीजन के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे ये बोल रहा है, तो यहाँ पे क्या है, बैंक अभी क्लेम कर रहा है डैमेजेस, तो ये एक बात जो कि बैंक अभी लाइबल होगा कस्टमर का क्लेम के लिए, जहाँ पे रिटर्न नहीं किया है चेक को प्रॉपर रीजन की वजह से, तो ये एक ऑप्शन सही है। दूसरा ऑप्शन में आइए, फिर बोलता है बैंक लाइबल होगा कस्टमर के लिए जहाँ पे उसने चेक रिटर्न किया है अगर बैलेंसेस दूसरे ब्रांच में एडिक्वेट था तो, जहाँ पे अकाउंट ट्रांसफ़र किया गया है। बोलता है यहाँ पे बैंक लाइबल होगा रिटर्न करने के लिए चेक अगर दूसरे ब्रांच में एडिक्वेट बैलेंसेज है, तो यहाँ पे बेसिकली दूसरे ब्रांच की बैलेंसेज हमें कुछ लेना देना नहीं होता है, ठीक है। तो आप जिस ब्रांच में है वहाँ का मायने, मायने रखता है, तो इसलिए ये ऑप्शन आप इसको बोल सकते हैं कि इससे कोई क्लेम नहीं मिलेगा। सी ऑप्शन है bank is not liable to the customer as the cheque could have been passed otherwise. Bank यहाँ पे लाइबल नहीं होता, बैंक यहाँ पे नहीं लाइबल होता, चेक को किसी दूसरे तरीके से पास कर दिया जाता, ठीक है। तो ये भी आपका क्लेम में नहीं कर सकता damage, none of the above, तो नन ऑफ द अबव को तो जरूरत ही नहीं है, तो सही ऑप्शन हो जाएगा ए, ठीक है। बैंक ऐप बिल्कुल लाइबल होगा, चेक उसने रिटर्न किया ही नहीं है प्रॉपर रीजन के साथ, इसलिए। Question number 5, for which of the following is not a feature of an account payee crossing. इसमें से बोलता है कौन सा फीचर आपका नहीं है अकाउंट पेई क्रॉसिंग का, क्या बोलते हैं इसमें से कौन सा जो है फीचर नहीं है आपका अकाउंट पेई क्रॉसिंग का, ठीक है। इसमें से क्या कौन सा फीचर नहीं है आपका अकाउंट पेई क्रॉसिंग का, ये डिफाइंड किया हुआ है as per section 130 of N I act में। कैसे डिफाइंड किया, सेक्शन 130 ऑफ एन आई एक्ट में ऑलरेडी डिफाइंड है अकाउंट पेई क्रॉसिंग के बारे में। पेई जो होगा वो केवल होल्डर हो सकता है, पेई कौन हो सकता है, केवल होल्डर हो सकता है, ठीक है। डी ऑप्शन है। सी ऑप्शन है it can be endorsed and transferred any number of time, जितनी मर्जी उतनी बार आप कर सकते हो। डी ऑप्शन हो जाएगा all the above.
देखिए इसमें से कौन सा फीचर, सबको बहुत ध्यान से सुनिएगा, इसमें से कौन सा फीचर जो है अकाउंट पेई क्रॉसिंग का नहीं है, इसमें से कौन सा फीचर है जो अकाउंट पेई क्रॉसिंग का नहीं है, ये पूछ रहा है। तो बोलता है ये डिफाइंड किया हुआ है एज पर सेक्शन जो होता है 130 एन आई एक्ट का, उसके हिसाब से डिफाइंड किया हुआ रहता है। अकाउंट पेई क्रॉसिंग उससे डिफाइंड नहीं है, बल्कि ये केवल जो पेई होता है वो होल्डर ही होना चाहिए केवल, ये भी गलत हो गया। फिर इसको इंडोर्स भी कर सकते हो, जितनी मर्जी उतनी बार आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ऐसा नहीं सिर्फ वन टाइम ट्रांसफ़र होता है। क्रॉसिंग का मतलब क्या है कि आप इसको वन टाइम ट्रांसफ़र कर सकते हैं, बार बार ट्रांसफ़र करने के लिए होता नहीं, वन टाइम ट्रांसफ़र ही है। हम्म, ये याद रखना है आपको। तो ये भी आपका गलत हो गया, यानी सही ऑप्शन हो जाएगा D, all the above. Question number 6 में आइए, where by any case other than wrongful act और default of the mortgage और mortgagee the mortgage property is wholly or partially destroyed or the security is rendered insufficient and the mortgagor has not provided enough other further security, the mortgagee has the right to file a suit in the court of law for the mortgagee money. A security is considered insufficient unless the value of the mortgage property exceed the amount of the for the time being by. बोलता है अगर ऐसा कोई केस हो जाए, ठीक है, जहाँ पे कोई रॉन्गफुल एक्ट की वजह से या डिफ़ॉल्ट कर देता है मॉर्टगेज का या फिर मॉर्टगेज को डिफ़ॉल्ट करता है, तो जो मॉर्टगेज प्रॉपर्टी होता है ये पूरा होली हो गया या फिर पार्शियली डिस्ट्रॉयड कर दिया है, जो भी सिक्योरिटी था वो इनसफिशिएंट हो गया। क्या हो गया? इनसफिशिएंट है। और जो मॉर्टगर है, जो मॉर्टगर है उसने आपको बोल सकते हैं कि प्रोवाइड नहीं किया है एनफ फर्दर सिक्योरिटी, तो मॉर्टगी के पास क्या होता है, अधिकार होता है। मॉर्टगी के पास यहाँ पे राइट होता है कि वो फाइल कर सकता है एक सूट कोर्ट ऑफ लॉ में, जहाँ पे मॉर्टगी मनी के लिए, किसके मॉर्टगेज मनी के लिए, तो यानी बैंक के मॉर्टगी कौन है, बैंक हो गया, बैंक यहाँ फाइल कर सकता है, यानी मॉर्टगी फाइल कर सकता है सूट कोर्ट ऑफ लॉ में मॉर्टगेज मनी के लिए। सिक्योरिटी को यहाँ पे कंसिडर किया जाता है उस केस में, अगर कंसिडर किया जाता है इनसफिशियंट है अगर वो सिक्योरिटी, जहाँ पे जब तक कि जो वैल्यू होता है मॉर्टगेज प्रॉपर्टी का एक्सीड नहीं करता है जो भी अमाउंट ऑफ टाइम बीइंग है, तो वो कितने से करना चाहिए। ए ऑप्शन है 1/3 और if consisting of building exceeds by 1/2, ठीक है, बोलते हैं तो एक तिहाई हो या फिर जो बिल्डिंग है वो 1/2 से ज़्यादा हो। बी ऑप्शन है आपका बी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका वन थर्ड, और if consisting of building exceeds by one third, एक हाफ हो या बिल्डिंग एक्सीड करे वन थर्ड से। फिर C option one third in both cases, D option one half in both cases. सही ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे ए हो जाएगा, वन थर्ड होना चाहिए वैल्यू या फिर बिल्डिंग का वन बाई हाफ होना चाहिए, A option. Question number seven, the urban cooperative bank are regulated by, बताइए अर्बन कोऑपरेटिव बैंक को कौन रेगुलेट करता है यहाँ पे? ए ऑप्शन है आरबीआई, बी ऑप्शन है नाबार्ड, सी ऑप्शन है registrar of cooperative societies of the state government, D option है सेबी। सही ऑप्शन क्या हो जाएगा इस केस में? सेबी हो जाएगा। सही ऑप्शन क्या हो जाएगा इस केस में? सेबी हो जाएगा। सॉरी सेबी नहीं हो जाएगा, माफ़ करिएगा गलती बोल दिया। सही ऑप्शन हो जाएगा इस केस में आरबीआई। सही ऑप्शन क्या हो जाएगा इस केस में? आरबीआई। अर्बन कोऑपरेटिव बैंक कौन रेगुलेट करेगा? आरबीआई करता है, A option. Question number eight पे आइए। The facility that enables Indian exporters to extend them credit to importers of eligible goods at the post-shipment stage is called. बोलता है जो फैसिलिटी है, यहाँ जो फैसिलिटी है जिसकी मदद से इनेबल करता है कि इंडियन एक्सपोर्टर को, को एक्सटेंड कर सके अपना टर्म क्रेडिट इम्पोर्टर्स को, ठीक है, जो भी एलिजिबल गुड्स है पोस्ट शिपमेंट स्टेज पे, इस चीज़ को हम क्या बोलेंगे, ठीक है। ऐसा फैसिलिटी जो इनेबल करता है एक्सपोर्टर को एक्सटेंड कर सके टर्म, एक्सटेंड कर सके क्या अपना टर्म क्रेडिट इंपोर्टर्स को, जो भी एलिजिबल गुड्स होगा जिसमें पोस्ट शिपमेंट स्टेज होगा, इस चीज़ को हम क्या बोलेंगे? ए ऑप्शन हो जाएगा बायर्स क्रेडिट, बी ऑप्शन है चैनल फाइनेंसिंग, सी ऑप्शन है सेलर क्रेडिट, डी ऑप्शन है सप्लाई चेन पार्टनरिंग। इसको हम बोलेंगे सेलर्स क्रेडिट, ठीक है। फैसिलिटी क्या है? बेसिकली इंडियन एक्सपोर्टर को एक्सटेंड किया जा रहा है कि आपको और क्रेडिट दिया जाएगा, ठीक है, इम्पोर्टर्स के लिए। तो एक बेसिकली फैसिलिटी जहाँ इनेबल किया जा रहा है इंडियन एक्सपोर्टर्स के, इंडियन एक्सपोर्टर्स एक तरीके का लोन दे सकते हैं, क्रेडिट दे सकते हैं इंपोर्टर्स को, जो भी एलिजिबल गुड्स होंगे जिसमें पोस्ट शिपमेंट स्टेज होता है, ये बेसिकली सेलर्स का क्रेडिट है, ठीक है, इसको क्या बोलेंगे? Sellers credit. अब आइए सी ऑप्शन, क्वेश्चन नंबर नाइन में आइए। Under section, under section thirty five A of banking regulation act, banking company before allowing transfer of shares is required to obtain RBI acknowledgement if such transfer results in holding more than dash percent of the paid up capital of the bank. बोलता है कि under section thirty five A banking regulation act banking company को जब ट्रांसफ़र करना होगा शेयर्स को, उससे पहले यह जरूरी है कि आरबीआई के एक्नॉलेजमेंट लेगा, जहां इस तरह का ट्रांसफ़र अगर पाँच पर कितने परसेंट ज़्यादा होगा, वो पाँच परसेंट होता है, ठीक है, बेसिकली फाइव परसेंट से ज़्यादा हो जाता है पेड अप कैपिटल का, तो परमिशन लेना पड़ेगा।
बेसिकली क्या है कि जो आपका सेक्शन बना अंडर सेक्शन थर्टी फाइव ए जो बैंक रेगुलेशन एक्ट है, जहाँ बैंकिंग कंपनी होती है, अगर कोई भी ट्रांसफर कर रहा है अपना शेयर, उसको बहुत जरूरी है कि आरबीआई से एक्नॉलेजमेंट ले इस तरह का ट्रांसफर का। अगर ट्रांसफर मान लीजिए पाँच परसेंट से ज़्यादा का हो रहा है, पाँच परसेंट से ज़्यादा का हो रहा है paid up capital of bank, यानी पाँच परसेंट जब भी कोई बैंक ट्रांसफर कर रही है हम्म, अपना शेयर्स अब पाँच परसेंट या उससे ज़्यादा हो रहा है, तो इस केस में आरबीआई से परमिशन लेना पड़ेगा। तो ये ऑप्शन हो जाएगा टू परसेंट, बी ऑप्शन है फाइव परसेंट, सी ऑप्शन है seven point five percent, D option है टेन परसेंट। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा five percent. B. Question number ten है, under provisions of which of the following repeat relating to account of a customer can be disclosed. बोलता है किस प्रोविजंस के तहत ये जो फॉलोइंग रिलेट करता है अकाउंट का कस्टमर्स का, जिसको कि हमको डिस्क्लोज करना चाहिए। ए ऑप्शन है एज पर बैंकिंग प्रैक्टिसेस के हिसाब से, बी है as per provisions of the law के हिसाब से, सी ऑप्शन है एज पर इम्प्लाइड और express consent of the customer के हिसाब से, डी ऑप्शन है डिस्क्लोजर इन पब्लिक इंटरेस्ट पे। तो बोलता है जो प्रोविजंस आप डाले हुए हैं जो रिलेट करता है कस्टमर्स को, जिसको आप डिस्क्लोज करेंगे वो किस हिसाब से होना चाहिए। तो यहाँ पे आपको ये तीन तरह के, जब भी आप जो प्रोविजंस है जो रिलेट करता है अकाउंट का कस्टमर जो डिस्क्लोज करेंगे किस प्रोविजंस के तहत होगा, तो ये ऑप्शन दिया हुआ है। ए ऑप्शन ए पॉइंट है कि एज पर बैंकिंग प्रैक्टिसेस के हिसाब से करना चाहिए, बिल्कुल सही बोल रहे हैं ये। फिर बोल रहा है कि as per provisions of law होगा उसके हिसाब से आपको डिस्क्लोज करना ही पड़ेगा, ये भी बात सही है। सी ऑप्शन बोल रहा है, सी पॉइंट बोल रहा है सॉरी, एज ए पर एम्प्लॉयड और एक्सप्रेस कंसेंट होगा कस्टमर का, एम्प्लॉयड हो चाहे एक्सप्रेस कंसेंट हो कस्टमर का, तो इसके हिसाब से भी आपको काम करना पड़ेगा, ये भी सही है। डिस्क्लोजर इन पब्लिक इंटरेस्ट हो रहा है, ये भी आपको डिस्क्लोज करना ही पड़ेगा, यानी चारों पॉइंट सही है। ए ऑप्शन आ गया A B and D only, B option B C and D only, C option है A B and C only, D option A, D option क्या ए टू डी ऑल। सही ऑप्शन हो जाएगा D, A to D all. सही ऑप्शन क्या हो जाएगा इस केस में, डी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, यहाँ हमारे पास दो तरह के कोर्सेज देखिए, शॉर्ट टर्म दूसरा इन डेप्थ वीडियो, दोनों के दोनों कोर्सेज आप कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म कोर्स सबसे बड़ा फायदा ये है कि अगर आपका समय कम है तब कम समय पढ़ सकते हैं, मान लीजिए दस मिनट के समय निकाल कर पढ़ते हैं तो आराम से पेपर को हंसते खेलते पास कर पाइएगा। पचपन साठ परसेंट नंबर आ जाता है। यहाँ पे सोलह घंटे का वीडियो का लेक्चर का लेंथ होता है और इन डेप्थ वीडियो उनके लिए फ़ायदेमंद है जो कि सेवेंटी फाइव परसेंट नंबर एंड लाना चाहते हैं। हर दिन आप एक घंटा का समय निकाल के पढ़ें। यहाँ पे अस्सी घंटे का वीडियो लेक्चर का इसमें लेंथ होता है। दोनों जगह वीडियो लेक्चर कोर्सेज होता है। केस स्टडी का वीडियो है, तेरह हज़ार पाँच सौ क्वेश्चन बैंक है, तीस मॉक टेस्ट रिवीजन नोट्स है। यहाँ वैलिडिटी छः महीना है, यहाँ वैलिडिटी लाइफ लॉन्ग है। प्रिंसिपल्स करेंगे दाम आठ सौ रुपये, दाम बारह सौ रुपये, अकाउंटिंग करेंगे दाम एक हज़ार रुपये, दाम पंद्रह सौ रुपये, लीगल करेंगे दाम आठ सौ रुपये, दाम बारह सौ रुपये, कॉम्बो पे करेंगे दाम दो हज़ार रुपये, दाम है तीन हज़ार रुपये। ज़्यादा जानकारी के लिए फ़ोन कर सकते हैं। फ़ोन नंबर हो जाएगा nine five zero eight five three six five two four, या फिर वेबसाइट पर जाकर डायरेक्टली ऑनलाइन ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। वेबसाइट हो जाएगा triple W dot JAIIB Caiib Made Easy dot com. Email I D हो जाएगा siddsinha123@gmail.com। ये सारा इन्फॉर्मेशन मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया। Thank you very much.